झारखंड। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल में। तो दोस्तों मैं बताते चलूँ, आज से मैं आपके लिए यहाँ पर झारखंड पारा शिक्षक सीमित आकलन परीक्षा जो होनी है उसके लिए मैं आज से आपके लिए छोटे छोटे प्रश्नों के साथ आज से आपकी मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ। तो चलिए, आप सभी शिक्षक बंधुओं को आज के दिन यहाँ पर शिक्षक दिवस है, तो आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूँ। तो ऐसे सभी प्रश्न हम आपके लिए लेकर के डेली उपस्थित होंगे, जिसमें एक ही प्रश्न को मैं यहाँ पर बेसिकली और ट्रिकली सारे स्तर से बताऊंगा, जो कि अब तक कहीं किसी न किसी प्रश्न को यहाँ पर परीक्षा में पूछा गया है। ऐसे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे, तो आप डेली यहाँ पर शाम सात बजे देख सकते हैं ऐसे प्रश्नों को, ठीक है। और उसके बाद मैं बताते चलूँ, यदि आपकी जेटेट की एग्जाम होती है, आपकी जेएसएससी की एग्जाम होती है, तो सारे प्रश्नों को लेकर के मैं यहाँ पर आपको झारखंड से जुड़ी हर प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी यहाँ पर कराते रहूँगा। फिलहाल मैं अभी आपके लिए यहाँ पर झारखंड पारा सीमित सीमित आकलन परीक्षा के साथ जुड़े हुए हूँ, जिसकी पहली क्लास आज होगी, ठीक है। तो दोस्तों जैसा भी लगेगा आप कमेंट अवश्य करेंगे, और इस तरह के क्लास चाहिए तो देखिए मैं अभी छोटे छोटे टॉपिक को लेकर जुड़ रहा हूँ, फिर आपके मैं यहाँ पर विधिवत क्लास जो टॉपिक वाइज जब सिलेबस आ जाती है तो मैं सिलेबस के अनुसार आपका लाइव क्लास भी करवाऊंगा। अभी डेली मैं आपको एक प्रीमियर दे रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज का प्रश्न देख रहे हैं आप यहाँ पर जो लिखा हुआ है बारह हज़ार बारह सौ बारह का मान कितना होगा। देखिए ये जो प्रश्न है आपका biharaklanpariksha 2015 के में पूछे गए थे, इसलिए मैंने आपको इसी पर आधारित प्रश्नों को आज मैं यहाँ पर बताऊंगा। तो आप सभी हमारे साथ जुड़े हुए रहिएगा, बने हुए रहिएगा और सारे प्रश्नों का जवाब देते चलिएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या आपसे पूछा गया है, यही पूछा गया है ना। देखिए पूछा गया आपसे बारह हज़ार, ठीक है, बारह हज़ार और क्या पूछा गया है बारह सौ और क्या बोला गया है बारह का मान कितना होगा, ठीक है, ये हमको बताना है। कोई बात नहीं है। देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे हम, बारह हज़ार, ठीक है, तो बारह हज़ार हमने लिख लिया, बारह हज़ार ये हो गया ना, और फिर कोमा है बारह सौ बोल रहा है, ठीक है, तो बारह सौ आपको लिखने आता होगा, ठीक है। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार होता है ना, तो बारह सौ, तो देखिए एक और दो ये कितना हो गया बारह सौ और बारह, तो फिर इसमें आप क्या कर दीजिएगा प्लस बारह कर दीजिएगा, ठीक है, प्लस क्या कीजिएगा बारह। अब देखिए इसका मान कितना होता है आपसे पूछा गया था, ठीक है, तो इसको आप जोड़ेंगे जीरो जीरो दो तो कितना हो जाएगा दो हो जाएगा ना। अब जीरो जीरो एक जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा एक हो जाएगा ना। जीरो और दो को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। दो और एक को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। एक को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा तेरह, यानी तेरह हज़ार दो सौ बारह इसका वैल्यू होगा। तो देखिए बारह हज़ार बारह सौ बारह को कैसे लिखा जाएगा, तो आपको आ गया कि तेरह हज़ार दो सौ बारह इसका मान होगा। चलिए एक प्रश्न और आप इसी पर आधारित कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए हम आपको दे दे रहे हैं यहाँ पे एक हज़ार, ठीक है, क्या आपको लिख देता हूँ यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा एक हज़ार, ठीक है, हिंदी में एक हज़ार, एक हज़ार एक सौ, एक हज़ार एक सौ एक को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। एक हज़ार एक सौ एक को क्या मान होगा आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए एक हज़ार, तो सबसे पहले एक हज़ार आप लोग सभी को जानते हैं, एक हज़ार हमने लिख लिया, और एक सौ, तो एक सौ तो यहाँ पर देखिएगा इसके नीचे प्लस कर लेंगे, कोमा है तो एक सौ, एक सौ लिख लिए, और प्लस एक का मान क्या होगा। यही देखिए प्रश्न जो है बहुत बार पूछता है और बहुत मिस्टेक लोग करते हैं, ठीक है। तो छोटे छोटे प्रश्नों को हम लोग को क्या करना है, यहाँ पर पकड़ते चलना है। तो देखिएगा जीरो जीरो क्या हो गया, यहाँ पर एक हो गया, जीरो हो गया, जीरो और एक एक हो गया, एक के एक हो गया, ठीक है। तो एक हुआ, फिर क्या हुआ, जीरो हो गया, फिर एक, यानी इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, तो ग्यारह सौ एक, यही आपका क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। अब हमें उम्मीद है कि इस पर आधारित जितना भी प्रश्न आपको मिलेगा आप सभी कर लीजिएगा। तो देखिए अब यहाँ पर एक प्रश्न और देते हैं हम यहाँ पे, तो आप हमें बताइएगा बारह हजार, ठीक है, क्या बताइएगा, बारह हजार, बारह हजार पाँच सौ, पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह का मान कितना होगा, पाँच सौ बारह का मान कितना होगा, इसका आंसर आप सभी को बतलाना है। तो चलिए देखिएगा एक बार कैसे करेंगे। तो बारह हज़ार, तो बारह हज़ार के लिए तीन जीरो होता है ना, तो तीन जीरो हमने लिया, बारह हज़ार पाँच सौ, ठीक है, तो पाँच हो गया, और सौ पर क्या गो जीरो होता है, दो गो जीरो होता है ना, तो पाँच सौ और बारह, तो बारह हो गया, तो यहाँ पर हमने बारह ले लिया, ठीक है। इसका मान क्या होगा यही आपसे पूछा जा रहा था, जब भी मान पूछा जाए तो यही करना है। जीरो जीरो दो, तो यहाँ पर क्या हो गया, दो हो गया। अब जीरो जीरो एक, तो क्या हो गया, एक हो गया। जीरो और पाँच को लीजिएगा तो पाँच हो गया, और दो, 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 दो के नीचे कुछ भी नहीं है तो दो रह गया, और एक हो गया, यानी बारह हज़ार पाँच सौ बारह इसको लिखा जाएगा, ठीक है। क्या लिखा जाएगा आपको पता चल गया, बारह हज़ार पाँच सौ बारह इसका आंसर होगा। देखिए आप सभी यहाँ पर बनाते चलिएगा और यहाँ पर कमेंट भी करते चलिएगा ना, तभी पता चल पाएगा कि कितना आप लोग बना पा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसमें अगला प्रश्न है बीस हजार, ठीक है, क्या है, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार दो सौ, बीस हजार दो सौ दो का मान कितना होगा, ठीक है, दो सौ दो का मान कितना होगा। चलिए आप सभी अगर पहले बना लेते हैं तो कमेंट करते चलिएगा। तो देखिए हम सॉल्व करते हैं बीस हज़ार, तो बीस हमने लिख लिया ना, हज़ार के लिए कितने जीरो, तो अभी हमने बताया था तीन जीरो, तो बीस हज़ार। अब दो सौ, तो ठीक है दो ले लेंगे, और सौ के लिए कितना, दो जीरो तो ले लिए दो सौ, और फिर है दो, तो दो के लिए इकाई हो गया, इकाई की तरफ से दो लिखते हैं, दो हो गया। अब ये कितना होगा आपको यहाँ पर बतलाना है, ठीक है। ये प्लस का साइन हो गया, ये प्लस का साइन हो गया, तो इसको जोड़ेंगे तो जीरो जीरो दो तो दो हो गया। अब देखिएगा फिर ये जीरो जीरो तो ये जीरो हो गया, फिर जीरो दो तो दो हो गया, और फिर देखिएगा जीरो तो जीरो हो गया, और फिर दो है तो दो, ठीक है, यानी बीस बीस दो, यानी क्या हो जाएगा बीस हजार दो सौ दो लिखा जाएगा, ठीक है, बीस हजार दो सौ दो लिखा जाएगा। तो इसी तरह का प्रश्न जो है, देखिए इकाई दहाई पर एक प्रश्न आपके पक्के हैं कि जो भी आकलन परीक्षा जो आपकी होगी उसमें हंड्रेड परसेंट ऐसा प्रश्न आएगा। तो अब हमें उम्मीद है कि आपको आ गया होगा। तो चलिए एक प्रश्न और हम देते हैं और आप सही बना के कमेंट करते रहिएगा। देखिए कितना आसान है, ठीक है।
अब यहाँ पर आप लोग बताइएगा हमें कि पचास हज़ार, ठीक है, क्या हो गया आपका पचास हज़ार, प्रश्न देखते चलेगा बताते चलेगा, पचास हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ का मान क्या होगा, पचास हज़ार पाँच सौ का मान क्या होगा आपको बतलाना है, ठीक है। देखते हैं किनका सही होता है। तो देखिए पचास हज़ार, तो पचास लिख लिया ना, हज़ार के लिए तीन जीरो लेना है तो तीन जीरो हम लोग लिख लिए पचास हज़ार। अब पाँच सौ तो पाँच ले लिए ना, और सौ के लिए क्या गो जीरो, दो गो जीरो, तो पचास हज़ार और पाँच सौ का मान कितना होगा आपको बताना है, तो प्लस कर दीजिएगा, तो जीरो हो गया, जीरो हो गया, पाँच हो गया, जीरो और पचास यानी पाँच हो गया, ठीक है, यानी पचास पाँच पचास हज़ार पाँच सौ इसका मान होगा। तो देखिए दोस्तों aaklanpariksha में जो है हम आपका अब सीरीज स्टार्ट कर दिए यहाँ से, ठीक है। तो ये पहला सीरीज आज चल रहा है आपको पहला क्लास, तो इसमें आपको आज सिर्फ संख्या वाला बताया जाएगा, समझ गए। अब उसके बाद ऐसे हम छोटा छोटा हर टॉपिक आपके लिए डेली शाम सात बजे देते रहेंगे, तो आप हमें बताते रहिएगा। तो चलिए एक प्रश्न और, और लास्ट में आपको मिलेगा होमवर्क, ठीक है, और हमें बताइएगा उसका आंसर क्या होगा। चलिए अगला प्रश्न जो है आपके लिए यहाँ पर पैंतीस हज़ार, ठीक है, क्या आपको दे रहे हैं हम पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार और पैंतीस का मान क्या होगा, पैंतीस हज़ार पैंतीस का मान क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। देखते हैं किनका सही होता है। तो देखिए दोस्तों अभी हम बताएं तो पैंतीस हज़ार, कॉपी और पेन लेके आप लोग बैठे रहिएगा, पैंतीस हज़ार और पैंतीस यानी प्लस कर दीजिएगा ना, पैंतीस का मान क्या होगा, यही आपसे पूछा जाता है, चार गो ऑप्शन दे देता है, समझ गए। तो यहाँ पर क्या हो गया, पाँच हो गया, तीन हो गया, देखिए ये पाँच हो गया, ये तीन हो गया, जीरो हो गया और पैंतीस हो गया, यही हो गया ना, यानी पैंतीस जीरो तीन पाँच, यही आंसर आया ना। तो आपका भी हमें उम्मीद है कि आंसर आया होगा पैंतीस हज़ार पैंतीस, ठीक है। तो चलिए ये आंसर अगर आया है तो बहुत ही सही है। अब एक एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होगा जिसका हमें आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दीजिएगा और उसके बाद हमें बताइएगा कि इस तरह की क्लास आपको चाहिए या नहीं चाहिए। तो अगला आपके लिए होगा कि तीस हज़ार, तीस हज़ार, ठीक है, तीस हज़ार, तीस हज़ार तीन सौ, तीस हज़ार तीन सौ तीस को किस प्रकार से लिखा जाएगा, तीस को किस प्रकार से लिखा जाएगा, ये आपका यहाँ पर प्रश्न होगा। आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करेंगे। इसी तरह से मैं डेली आपके लिए शाम सात बजे यहाँ पर प्रीमियर क्लास दूंगा, आप सभी जुड़ करके बनाते हुए रहिएगा और जरूर जवाब देते रहिएगा। और मैं जैसे ही आपका यहाँ पर aaklanpariksha का शुरुआत हो जाता है तो मैं आपके लिए लाइव क्लास के साथ साथ यहाँ पर बेसिकली आपकी टॉपिक वाइज मैं क्लास लूँगा। तब तक के लिए इसी तरह की क्लासेज आपकी चलते रहेगी, आप शाम सात बजे अवश्य ही जुड़ेंगे। चलिए वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहें, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. फिर हम मिलेंगे आपसे इसी तरह का नेक्स्ट वीडियो लेकर के, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।